हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मैंगो की एक और नई रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे Mango pudding. तो ये बिल्कुल Eggless है, ना ही इसमें हमने Gelatin डाला है, ना ही agar-agar का यूज़ किया है। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स से हमने इसको बनाया है। तो खाने में बहुत अच्छा टेस्ट है इसका, तो आप भी ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। इसे बनाने के लिए मैंने मैंगो ले लिया है, पके हुआ आम, और पके हुए आम से हम कई तरह की रेसिपीज़ बनाते हैं, तो आप Mango pudding भी ट्राई करिएगा। तो ये बड़ा आम था तो मैंने इसमें से करीब आधा से ज़्यादा ले लिया है, तो करीब ढाई सौ ग्राम मैंने आम लिया है। तो आप अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएं तो आप आधा किलो आम ले लें। तो ये ढाई सौ ग्राम आम को मैंने काट कर जार में ले लिया है और इसमें करीब चार छोटे चम्मच चीनी डाली है। तो वो जो नॉर्मली हमारा टीस्पून होता है उससे आप चार चम्मच ले लें और इसको हमें पीस लेना है। आप चाहें तो इसमें खट्टा आम भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा कच्चा आम खट्टा फ्लेवर देने के लिए। और दूध भी आप चाहें तो इसमें अभी ऐड कर दें, लेकिन मैंने अभी ऐड नहीं किया था। तो मैंगो में सिर्फ चीनी डालकर हमने इसको पीस लिया है और इसको मैंने कढ़ाई में निकाल दिया है। एक कप मैंने दूध जार में डाल दिया है ताकि जो भी मैंगो लग रहा है वो एक बार हम चला देंगे मिक्सी को तो दूध के साथ में मैंगो मिक्स हो जाएगा। अब उसी मैंगो के पल्प में हमने वो दूध ऐड कर दिया है। अभी हमने कॉर्न स्टार्च का स्लरी बना लिया है। तो ये कॉर्न स्टार्च लिया है मैंने दो चम्मच और इसमें हमने आधा कप दूध मिलाकर और एकदम पतला स्लरी जैसा हम बना लेंगे इसको। और इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए, अच्छे से इसको चम्मच से मिक्स कर दें। तो कॉर्न स्टार्च की जगह पे आप कस्टर्ड पाउडर भी ले सकते हैं। और जो हमने मैंगो में दूध मिलाकर रखा था चीनी, उसको हमने गैस पर पकने के लिए रख दिया है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम रखें और कंटिन्यूसली आप इसे स्टर करते रहें। तो रोकना नहीं है हाथ, इसको आप लगातार चलाते रहें। और जब इसमें इस तरह से उबाल आ जाए, बबल्स दिखें आपको, तब इसमें आप ये कॉर्न स्टार्च और दूध जो मिक्स किया था वो डाल दें और इसे लगातार आप चलाते रहें ताकि लम्स ना पड़े इसमें। तो जैसे मैंने बताया, आप कस्टर्ड भी यूज़ में ले सकते हैं। कस्टर्ड पाउडर को दूध में मिक्स कर दें, दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर आधा कप दूध में मिक्स करके और इस तरह से इसमें मैंगो में ऐड कर दें और उसे लगातार चलाते रहें। तो हम इसे गाढ़ा होने तक पकाएंगे। तो अभी जो है ये काफ़ी पतला है, तो हमें करीब आठ से दस मिनट तक इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगातार चलाते रहना है ताकि ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए। तो हम जब इसे जमाएंगे तो ये एकदम जेली वाला टेक्सचर आएगा इसका। तो ये देखिए पहले से काफ़ी थिक हो गया है। इसे हम थोड़ा और पकाएंगे। ये अभी इतना पतला है कि हम चम्मच से जब इसे डाल रहे हैं तो वो इजीली गिर रहा है। तो हम इसे इतना पकाएंगे कि ये कढ़ाई से छूट जाए। जब हम चम्मच चलाएं तो वो अलग अलग दिखे, जैसे कि ये अब थिक होने लगा है। तो थोड़े दो तीन मिनट और इसको मैंने पकाया है।
और मैंने इसमें कच्चा आम नहीं डाला था या खट्टा आम नहीं डाला था, तो थोड़ा सा खट्टा फ्लेवर देने के लिए मैंने इसमें आधा नींबू का रस डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है, बस आधा नींबू का रस इसमें डाल दिया है ताकि थोड़ा सा खट्टा टेस्ट आए इसमें। अब ये देखिए पहले से काफ़ी थिक हो गया है, तो लगातार इसे चलाते रहें। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है क्योंकि ये रखने के बाद में थोड़ा और थिक हो जाएगा। तो आप इसे लगातार चलाते रहें ताकि इस पर लम्स ना पड़े। तो एकदम लम्स फ्री होना चाहिए ये, तभी इसकी जेली अच्छे से जमेगी। तो ये थोड़ा ठंडा हो गया था तो मैंने एक बाउल ले लिया है। तो चाहे तो आप कांच का बाउल लें या फिर स्टील का लें, और उसमें हम इसे सेट कर देंगे। तो मैंने ऑयल या घी कुछ भी ग्रीस नहीं किया इसमें, डायरेक्ट इसमें मैंने मैंगो का जो पुडिंग तैयार की है वो इसमें डाल दी है और तीन चार घंटे के लिए मैंने इसको फ्रीज़ में रख दिया है। तो मैंने करीब चार घंटे में ये फ्रीज़ से निकाल दिया है और ये बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो थोड़ा इसको आराम से निकालें क्योंकि ये चिपक जाता है। तो मैंने इसको थोड़ा सा नाइफ़ से इस तरह से हटा दिया है तो ये इजीली निकल गया है। वरना कभी-कभी ऐसा होता है आप ज़्यादा इसको जल्दी करेंगे निकालने की तो ये टूट ना जाए ये जेली। तो ये मैंने थोड़ा नाइफ़ से इसको करा और ये इजीली निकल गई है, देखिए तो कहीं से भी नहीं टूटी है। और ऊपर से मैंने थोड़े मैंगो के स्लाइसेस काट दिए थे, वो लगा दिया है। Mango pudding बनकर तैयार है। बहुत ही कम मेहनत लगती है इसे बनाने में और बहुत ही कम सामान लगता है। तो आप अगर आम खाने के शौकीन हैं, नई नई रेसिपीज़ ट्राई करते हैं आप आम से, तो ये वाली रेसिपी भी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो बनाने में बहुत कम मेहनत लगी है, ना ही ज़्यादा बर्तन गंदे हुए हैं इसे बनाने में, और बहुत ही कम सामान लगा है। Eggless है तो जो वेजिटेरियन है वो भी इसे ज़रूर ट्राई करें। और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बना है, तो कॉर्न स्टार्च नहीं हो तो आप कस्टर्ड पाउडर यूज़ में ले सकते हैं। और देखिए मैं इसे आपको चम्मच से तोड़कर दिखा रही हूँ, एकदम जेली वाला टेक्सचर है इसका, बहुत ही अच्छी लग रही है। तो जैसे मार्केट में जेली मिलती है मैंगो जेली वगैरह, बिल्कुल वैसी ही बनकर तैयार होगी। तो आप भी ट्राई ज़रूर करिएगा इस रेसिपी को और कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी ये Mango pudding की रेसिपी। और आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।